दोस्तो आज हम बनाएंगे बच्चों को सबसे ज़्यादा पसंद आने वाली चीज पीज वो भी तवे पे तो आये देखते से कैसे बनाते हैं हेलो दोस्तो मैं हूँ रोमा कैसे हैं आप लोग पीजा बनाने के लिए हमें जो इनकी रेंज चाहिए वह है पीजा बेस यह आप बस एक एक सिम्ला मिर्च एक टमाटर एक प्याज लिया है और 100 ग्राम स्वीट कॉर्ण है और अब हम पीजा बेस के उपर के परत को यूँ कट करेंगे यूँ घुमाते हुए इसे हम कट कर लेंगे चार तरब से और इसके उपर के परत को हटा लेंगे कुछ इस तरह से कट करना है इस तरह से जिससे के आप देख सकते हैं और अब हम इस पर मुजरोला चीज को ग्रेट करेंगे मुजरोला चीज भी आपको किसी भी डेडी की दुकान में बहुत ही असानी से मिल जाएगा मार्केट में इस तरह से इसे हम यूँ ग्रेट कर लेंगे और अब हम इसके उपर के हिसे को यूँ डाल कर और इसके किनारे को हल्का हल्का पानी लगाकर इसे हम स्टक कर देंगे पानी लगाकर इसके किनारे को अच्छी तरह से बंद कर लेंगे और अब हम इसके लगाएंगे पीजा सॉस और अब हम इसके उपर डालेंगे प्याज झालेंगे बंद कर दो कर दो दो आज कर दो आजी प्याजाएंगे झाल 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 उच्वा प्रुण झाल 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 यहां यहां जाल अब के अंदर डालेंगे और पीजा इसे हम ऐंदर करेंगे और पीजा मोड के लाएक करेंगे हम तबे को भी दो मिनट पहले प्री हिट कर लेंगे अच्छी तरह से और उसके उपर भी हम तबे के उपर भी हम मक्षान को घृस कर लेंगे अच्छे से मक्षान को घृस करना है और अब हम इसके उपर पीजा को डाल देंगे और फिलेम को लो कर देंगे और लो फिलेम पे इसे हम ढख कर आठ से दस मिनट पकाएंगे यह पीजा बनकर तयार है जैसर के आप देख सकते हैं अब हम तवे की पीजा को भी चेक कर लेते हैं यह पीजा भी बनकर तयार है देखाना दोस्तों आपने इसे बनाना कितना असान है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और एक लाइक एक शेयर जरूर कर दीजिएगा और अब झाल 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 झाल झाल